Good morning student. Date thirteen May two thousand twenty one. Thursday Thursday बोल कर लिखो। क से ड तक। बेटा हमने अब डॉट के ऊपर पेंसिल रख के नीचे वाली डॉट के साथ ज्वाइन करना है और फिर हमने ऐसे कर्व बनाकर और ए, ऐसे गुलाई में क राइट करना है। क। फिर हमने डॉट के ऊपर पेंसिल रखी और नीचे वाले डॉट के साथ ऐसे कर्व बनाया, फिर नीचे ऐसे स्लैंटिंग लाइन कर दी और इस डॉट के ऊपर पेंसिल रखकर स्टैंडिंग लाइन, फिर यहाँ कर्व बनाया। इस, इसको हमने इसके ब के नीचे से ज्वाइन कर दिया, ख से खरगोश। डॉट के ऊपर पेंसिल रखी, नीचे वाले डॉट से ज्वाइन किया। ए, ऐसे नोक बनानी है सबने ग की, ऐसे ग से गमला। फिर हमने ये डॉट है ना, डॉट के ऊपर हम पेंसिल रखें, पहले हम स्टैंडिंग लाइन लगा लेंगे यहाँ पर, डॉट को डॉट से ज्वाइन करके स्टैंडिंग लाइन। फिर हमने यहाँ कर्व बनाएँगे, वन कर्व, फिर डबल कर्व बनाकर इस लाइन के साथ ज्वाइन कर देंगे। घ से घड़ी, ड खाली। पहले डॉट के ऊपर पेंसिल रखी, हल्का सा छोटा सा वन स्टैंडिंग लाइन खींचेंगे छोटी सी, फिर ऐसे कर्व बनाया, फिर ऐसे इसको डबल कर्व कर दिया, ड खाली। आपने बेटे सभी बच्चों ने होमवर्क नीट एंड क्लीन करना है और प्रॉपर लाइन में करना है और लाइन से बाहर नहीं निकालना। देखो ये डॉट के ऊपर पहले स्टैंडिंग लाइन और जो बीच वाली ऊपर की रेड लाइन को लीव कर देना है, नीचे वाली रेड लाइन को लीव, जो बीच में सेंटर में थ्री लाइन्स है ना, हम उसमें ही वर्क करेंगे। स्टैंडिंग लाइन कर्व बना के ऐसे क से कबूतर। और आपने ये पेज यहाँ तक कंप्लीट करना है। फिर आपने राइट करना है च से चम्मच। पहले हमने जो ड्रॉ किया है ना उसके ऊपर ऊपर ऐसे ड्रॉ करके और नीचे वाली ब्लू लाइन के साथ टच नहीं करना च चम्मच को हमने। ये देखो ऐसे स्टैंडिंग लाइन। पहले हमने इस डॉट के ऊपर पेंसिल रखनी है। पहले हमने क्या करना है, इस डॉट के ऊपर पेंसिल रख के नीचे पहले स्टैंडिंग लाइन लगा लेनी है। जो ये वाला डॉट है इस पे हम पहले स्लीपिंग लाइन लगाएँगे। स्लीपिंग लाइन लगा के और ऐसे नीचे से कर्व कर देंगे, ए, यहाँ मिला देंगे। और इस च को ना इस लाइन से टच नहीं करना बेटे। आपने ये होमवर्क नीट एंड क्लीन करना है और लाइन से बाहर नहीं निकालना। और आपने होमवर्क करके इसकी पिक ग्रुप में सभी बच्चों ने सेंड करनी है बेटा।